हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक्सरसाइज 14.2 का क्वेश्चन नंबर 1 डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा, कहीं मत जाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे The following table shows the ages of the patients admitted in a hospital during a year. Ages in years 5 to 15, 15 to 25, 25 to 35, 35 to 45, 45 to 55, 55 to 65. Number of patient 6, 11, 21, 23, 14, 5. Find the mode and the mean of the data given above. Compare and interpret the two measure of central tendency. देखो यहाँ पर जो central tendency बोला है तो एक प्रकार से जो मोड और mean है वो central tendency है। इस क्वेश्चन में हमें जो पेशेंट्स है ना, जो पेशेंट्स हैं किसी हॉस्पिटल में एडमिट किए गए हैं एक साल में, उनके एजेज दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? उनके उम्र दिया गया है, एजेज दिए गए हैं। ये जो एज इन ईयर्स है ये बेसिकली क्लास इंटरवल है, सी आई क्या है? क्लास इंटरवल है। और ये जो नंबर ऑफ पेशेंट दिया गया है वो फ्रीक्वेंसी है। फ्रीक्वेंसी को पहचानने के लिए आपको नंबर देखना होता है, जो नंबर ऑफ दिया होता है वो फ्रीक्वेंसी होती है, और जो इस प्रकार से ग्रुप करके दिया होता है वो हमारा और जो इस प्रकार से ग्रुप दिया होता है वो हमारा क्लास इंटरवल होता है। तो बेसिकली देखो, हमें एक तो मोड और mean कैलकुलेट करना है, दूसरा उनको कंपेयर करना है। मोड से हमें मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट की एज मिलेगी और mean से हमें एवरेज एज मिलेगी पेशेंट्स की एक साल में। तो उसको इंटरप्रेट करना है और यहाँ पे आंसर को राइट करना है। तो चलिए, आप चाहो तो आप क्वेश्चन को राइट डाउन कर लो, ऑल्दो आपके एनसीईआरटी के बुक में मिल जाएगा तो लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है। मैं मिटा करके बस कुछ सेकंड में आपसे मिलता हूँ। तो इस क्वेश्चन में हम फाइंड करेंगे मोड। यहाँ पर हमने ये टेबल बना लिया है जहाँ पर हमने ये क्लास इंटरवल को राइट कर लिया है और फ्रीक्वेंसी को राइट कर लिया है। तो यहाँ से आगे हम क्या करेंगे, मोड फाइंड करेंगे। तो देखो, मोड फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें मॉडल क्लास को डिसाइड करना पड़ता है। किसको डिसाइड करना पड़ता है? मॉडल क्लास को। जो मैक्सिमम अकरिंग फ्रीक्वेंसी होती है उसकी जो क्लास इंटरवल होती है वो हमारी बनती है मॉडल क्लास। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 6, 11, 21, 23, 14, 5 इन सब में 23 सबसे ज्यादा है। तो ये हमारी बनेगी मॉडल क्लास। क्या बनेगी? ये हमारी बनेगी मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास क्या होगा? 35 टू 45। तो यहाँ पे राइट करेंगे let the modal class of given data is 35 to 45। अब एक बार अगर हमने मॉडल क्लास को डिसाइड कर लिया तो हमें जो F1, F2, F0 और जो हमें H फाइंड करना है, जो L फाइंड करना है, वो हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। कैसे देखो, जो मैक्सिमम अकरिंग फ्रीक्वेंसी होती है ये हमारी F1 होती है और उसके ऊपर की जो फ्रीक्वेंसी होती है उसे बोलते हैं the frequency of preceding class, ठीक है। और ये जो उसके बाद की फ्रीक्वेंसी होती है उसे बोलते हैं the frequency of succeeding class. तो ये जो प्रीसीडिंग वाला होता है ये बनता है एफ नॉट और जो सक्सीडिंग वाला होता है वो बनता है एफ टू। तो यहाँ से अब देखो ये हमारा लोअर क्लास लिमिट है, ये हमारा अपर क्लास लिमिट है। तो सबसे पहले जो हमारा एल होता है उसे लोअर क्लास लिमिट कहते हैं और वो होगा यहाँ पर 35। ये लोअर क्लास लिमिट किसकी होती है? मॉडल क्लास की होती है। यहाँ से हमारा जो एफ नॉट बनेगा वो बनेगा 21। जो एफ वन है फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास 23 है, जो एफ टू है frequency of the succeeding class वो 14 है। अब एक होता है हमारा एच, क्या होता है? एच होता है। एच को कहते हैं क्लास साइज। क्या कहते हैं? क्लास साइज। और इसको कैलकुलेट करने का जो फार्मूला होता है वो होता है upper class limit minus lower class limit. तो अपर क्लास लिमिट हमारे पास कितना है? 45, और जो लोअर क्लास लिमिट है वो कितना है? 35। तो 5 माइनस 5 0 और 4 माइनस 3 1। तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एच की वैल्यू आ जाएगी 10। एच क्या है? Class size. H is equal to 10। अब एक बार अगर ये सारी वैल्यूज मिल जाएगी तो आप इसे मोड के फार्मूले में रख देंगे। तो मोड का फार्मूला क्या होता है? Mode is equal to L plus F one minus F naught over two F one minus F naught minus F two into H. ठीक है, क्या हो गया? Mode is equal to L plus F one minus F naught two F one minus F naught minus F two into H. तो ये हमारा क्या हो गया? मोड का फार्मूला हो गया। अब हमें सारे वैल्यूज को पुट करना है। Mode is equal to 35 plus 23 minus 21 over two into twenty three minus twenty one minus fourteen into ten. ठीक है, अब इनको सॉल्व करेंगे। 35 प्लस 23 माइनस 21 करेंगे तो 2 हो जाएगा और ये 46, ये दोनों माइनस माइनस है तो माइनस वाले ऐड होते हैं, 4 प्लस 1 5, 2 1 3, 35, और ये ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा इंटू 10। और सॉल्व करेंगे तो 35 प्लस ये देखो टू टेन जा ट्वेंटी हो जाएगा और six minus five one, four minus three one. ठीक है, ट्वेंटी अपान इलेवन को अलग डिवाइड कर लेंगे तो अभी ये वन टाइम जाएगा 11, रिमेनिंग 9, पॉइंट लगा देंगे तो कितना हो जाएगा 90, 11 8 जाए 88 और 10 माइनस एट बिकम 2, 8 माइनस 8 0, तो डेसिमल लगा हुआ 0 बढ़ जाएगा, 11 वन जा 11, रिमेनिंग 9, फिर ये 8 टाइम जाएगा, ठीक है, तो यहीं पर छोड़ देंगे। अब देखो ये वाला डिजिट जो है हमारा 5 या 5 से ग्रेटर है, तो इस वाले में एक क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो मतलब ये हमारा आंसर आ जाएगा 35 प्लस 1.82, कितना 1.82। तो अभी इनको ऐड करेंगे, तो देखो ऐड करने के लिए क्या करना होता है, 35 और एक डेसिमल लगा देते हैं, फिर डेसिमल के नीचे डेसिमल 182। अब इधर कोई डिजिट नहीं है तो जीरो बढ़ा देंगे, zero plus two, zero plus two two, zero plus eight eight, five one six three, तो ये कितना हो जाएगा 36.82 हो जाएगा। हमारा क्या हो जाएगा मोड, मोड कितना आ जाएगा 36.82, और ये किसमें होगा, ये ईयर्स में होगा। तो हमारा ये क्या आ गया, ये हमारा मोड आ गया, ठीक है। तो आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। तो स्टूडेंट जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं मैंने टेबल बना रखा है। इस क्वेश्चन का हमें मीन फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, मीन। तो चलिए फिर देखते हैं कैसे फाइंड करेंगे। यहाँ पर देखो मैंने आ, क्लास इंटरवल को राइट कर रखा है और फ्रीक्वेंसी को राइट कर रहा है, बाकी चीजें हम आपके सामने कैलकुलेट करके टेबल को फिल करेंगे। तो सबसे पहले नंबर आता है एक्स आई। तो देखो एक्स आई हमारा होता है क्लास मार्क, क्या होता है क्लास मार्क, कौन, एक्स आई। अब एक्स आई का फार्मूला होता है X I is equal to upper class limit plus lower class limit by two. यानी कि देखो सिंपल सिंपल सी बात है, ये एवरेज ऑफ क्लास इंटरवल होता है। क्या होता है, एवरेज ऑफ क्लास इंटरवल। तो यहाँ पर देखो अगर हम पहले क्लास इंटरवल की बात करें तो 5 15 है, 15 upper class limit, 5 lower class limit. तो यहाँ पर जब हमें फर्स्ट क्लास मार्क फाइंड करना होगा तो जो आई होगा वो 1 हो जाएगा, X one, X one is equal to fifteen plus five by two, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी बाई टू, और इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 10। कितना आएगा 10। तो जो हमारा पहला क्लास मार्क है वो हो गया 10, ठीक है। अब सेकंड फाइंड करेंगे तो सेकंड में एक्स टू हो जाएगा, यानी कि क्लास मार्क 2, और यहाँ पर जो क्लास इंटरवल दिया है वो 25 15 दिया हुआ है। 25 upper class limit, 15 lower class limit, तो इनको बाई टू हो जाएगा, ऐड करेंगे तो 5 plus five ten, two plus one three one four, तो फोर्टी बाई टू हो जाएगा। और 2 डिवाइड करेंगे तो टू ट्वेंटी जा फोर्टी, कितना टू ट्वेंटी जा फोर्टी। तो आपने देखा ये 10 हुआ, 10 से 20 हुआ।
बस आपको इतना ही कैलकुलेट करने की जरूरत है, इसके आगे हमें कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक हो जाएगा। कैसे बताता हूँ, देखो ये कितना है टेन, पहला क्लास मार्क टेन, दूसरा क्लास मार्क ट्वेंटी, डिफरेंस कितने का टेन, डिफरेंस कितने का टेन, यानी कि दोनों में से अंतर कितना है दस का। तो वही जो डिफरेंस है ना वही ऐड करते चले जाओ। जैसे देखो ये है ट्वेंटी और ये है टेन, ट्वेंटी माइनस टेन, तो ट्वेंटी माइनस टेन कितना आया, टेन का डिफरेंस आया। अब आगे देखो इसमें टेन ऐड कर दो थर्टी, इसमें टेन ऐड कर दो फोर्टी, इसमें टेन ऐड कर दो फिफ्टी, इसमें टेन ऐड कर दो सिक्सटी, बन गया। आगे कैलकुलेट ही नहीं करना है, ठीक है। आगे देखते हैं, अब देखो इसके बाद हमें कैलकुलेट करना होता है डी आई, ठीक है। क्या कैलकुलेट करना होता है, डी आई। तो डी आई को कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आपको ए लेट करना पड़ता है। ए क्या होता है, एज्यूम्ड मीन होता है। Let A is equal to, अब देखो ए को क्या लेट करेंगे, दो तरीका होता है। एक, अगर हमारे पास ये जो क्लास इंटरवल है one two three four five six, अभी हमारे पास कितने हैं, सिक्स हैं, यानी कि number of class interval six, तो इसकी संख्या क्या है, इवन है, इवन है तो जो बीच वाला है इसको या फिर इसको आप कंसीडर कर सकते हो, यानी कि चाहे तो आप थर्टी कंसीडर कर लो, चाहे तो आप फोर्टी कंसीडर कर लो। लेकिन अगर number of class interval odd होता है ना, नंबर ऑफ क्लास इंटरवल कितना होता ऑड, तो जो सबसे मिड में होता उसी को हम कंसीडर कर लेते एज्यूम्ड मीन ए। और कंसीडर किसमें करते हैं, कंसीडर एक्स आई में करते हैं। तो चाहे आप थर्टी को कंसीडर कर लो, चाहे आप फोर्टी को कंसीडर कर लो। अब देखो इस क्वेश्चन में मैं फोर्टी को एज्यूम्ड मीन ए कंसीडर करता हूं, तो ए इज इक्वल टू मैं इसको कंसीडर करता हूं ए इज इक्वल टू फोर्टी। अब सारी कहानी हमारी A is equal to forty पर चलेगा, किस पे, ए इज इक्वल टू फोर्टी पर चलेगा। कैसे देखो, जो डी आई का फार्मूला हमने लिख रखा है वो लिख रखा है एक्स आई माइनस ए। अब अगर हमको पहला फाइंड करना है तो हो जाएगा डी वन, आई की वैल्यू डी वन, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स वन माइनस ए। अब एक्स वन की वैल्यू कितनी है टेन, और ए की वैल्यू आपने माना फोर्टी, तो ये फोर्टी बड़ा है, इसका साइन फोर्टी माइनस टेन थर्टी, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस थर्टी, ठीक है। जो दूसरा फाइंड करेंगे डी टू, तो डी टू होता है एक्स टू माइनस ए, और एक्स टू कितना है ट्वेंटी, ए कितना है माइनस फोर्टी, तो माइनस का साइन आएगा, forty minus twenty become twenty, minus twenty. अब देखो आपको ज्यादा कैलकुलेट नहीं करना, आप चाहो तो ऐसे अलग-अलग वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन अब जैसे ये माइनस थर्टी आ रहा है, ये माइनस ट्वेंटी आ रहा है, तो ये माइनस टेन आएगा और ये फोर्टी माइनस फोर्टी जीरो आएगा, ठीक है। फिर इधर आ जाएगा प्लस टेन और इधर आ जाएगा प्लस ट्वेंटी, तो आपको ज्यादा कैलकुलेट नहीं करना है, ठीक है।
कैसे देखो, एक दो कैलकुलेट कर लो, उसके बाद अगर माइनस थर्टी माइनस ट्वेंटी आ रहा है तो माइनस टेन आएगा, ज़ीरो आएगा, फिर ये रिवर्स हो जाएगा, जैसे यहाँ पर टेन है तो यहाँ पर टेन हो जाएगा, या माइनस है प्लस हो जाएगा, ये माइनस ट्वेंटी है प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, ऐसे रिवर्स ऑर्डर चलने लगेगा, ठीक है। तो एक बार हमने डी आई भी फाइंड कर लिया, अब हमें एफ आई यानी कि ये वाला, डी आई यानी कि ये वाला, इनका प्रोडक्ट फाइंड करना है F I into D I. तो देखो वो कैसे फाइंड करेंगे, पहली बात तो देखो जिनका जिनका माइनस साइन है वो माइनस में आएगा, थर्टी सिक्स जा one eighty minus one eighty, twenty eleven जा minus two hundred twenty, ten twenty one जा माइनस टू हंड्रेड टेन, और जीरो वाले केस में तो जीरो होगा, टेन फोर्टीन जा वन फोर्टी ये प्लस में होगा, ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, ठीक है। तो ये तो आ गए हमारे F I into D I. अब क्या करना है देखो, माइनस वाले को अलग ऐड करेंगे, प्लस वाले को अलग ऐड करेंगे, minus one eighty minus two hundred twenty minus two hundred ten zero eight two ten one eleven one two three two five one six, six hundred ten minus में आ गया। प्लस को अलग कैलकुलेट करेंगे, प्लस कितना है वन फोर्टी हंड्रेड, तो कितना आ गया टू हंड्रेड फोर्टी। अब देखो इसे जो माइनस करेंगे तो इसी में से करेंगे, तो six hundred ten plus two hundred forty. अब देखो ये नंबर बड़ा है, इसका साइन लेंगे minus zero minus zero zero, eleven minus four become seven और फाइव माइनस टू बिकम थ्री। तो देखो यहाँ पर हमारा जो summation of F I into D I आ गया वो आ गया माइनस थ्री हंड्रेड सेवेंटी। कितना आ गया माइनस थ्री हंड्रेड सेवेंटी। फ्रीक्वेंसी कितना आ गया वो देखते हैं, six plus eleven seventeen, seventeen plus twenty thirty seven thirty eight, thirty eight fifty eight sixty one, seventy one seventy five eighty. तो समेशन ऑफ एफ आई आ गया एट्टी। जो समेशन ऑफ एफ आई हमने कैलकुलेट किया है वो है एट्टी। तो यहाँ पर मीन का फार्मूला लगाएंगे, mean is equal to X bar is equal to A plus summation of F I into D I over summation of F I. तो वैल्यू पुट करेंगे, ए की वैल्यू है फोर्टी और F I into D I की वैल्यू है minus three seventy over F I की वैल्यू है एट्टी, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, forty minus thirty seven upon eight, thirty seven upon eight को अलग से कैलकुलेट करेंगे तो देखो कितना होगा, एट फोर जा थर्टी टू, फाइव रिमेन होगा, डेसिमल लगाएंगे, जीरो अप्लाई करेंगे, फिफ्टी एट सिक्स जा फोर्टी एट, माइनस करेंगे तो टू आ जाएगा, डेसिमल अप्लाई किया हुआ जीरो बढ़ा देंगे, ट्वेंटी हो गया, एट टू जा सिक्सटीन, माइनस करेंगे फोर आ जाएगा, फोर्टी, एट फाइव जा फोर्टी। तो यहाँ पर कितना राइट कर देंगे, forty minus four point six two five. अब देखो सब्ट्रैक्शन के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे राइट करेंगे फोर्टी, डेसिमल लगा हुआ है तो डेसिमल लगा देंगे, यहाँ भी फोर सिक्स टू फाइव। अब तीन डिजिट है तो तीन जीरो लगा देंगे, माइनस करेंगे ten minus five five, nine minus two seven, nine minus six three, nine minus four five और ये हो जाएगा थ्री। तो यहाँ से कितना आ गया हमारा एक्स बार, आ गया thirty five point six two five. अब चाहो तो आप इतना लिख लो, या फिर हम डेसिमल के बाद दो ही डिजिट राइट करते हैं तो जो हमारा मीन हो जाएगा वो हो जाएगा thirty five point six two. ठीक है, कितना हो जाएगा thirty five point six two. चूंकि ये एज है हमारा तो आंसर ईयर्स में होगा। तो ये हो गया हमारा मीन, कितना हो गया thirty five point six two years. तो आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। तो यहाँ से देखो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, इंटरप्रिटेशन क्या आएगा वो देख लो। Therefore maximum number of patient admitted at the age of 36.8 years. तो ये तो हो गया हमारा मोड के लिए। अब हम मीन के लिए राइट करेंगे the average age of the patient is 35.37 years. कितना? 35.37 ईयर्स। तो इसमें क्या होगा कि the maximum number of patient admitted at the age of 36.8 years, the average age of the patient is 35.37 years. यानी कि देखो ज्यादा संख्या में जो पेशेंट हैं वो एडमिट हो रहे हैं, उनकी जो उम्र है वो 36.8 है, यानी कि 36.8 साल है। और जो एवरेज एज है सभी पेशेंट का वो है 35.37 ईयर्स। तो आप इसे चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।